हेलो बच्चो कैसे है आप लोग सब दो मोस्ट अवेटेड वीडियो विट अलोड अफ कन्फूजन, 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 एकदम कन्फूजन ही, कन्फूजन है, सलूशन, कुछ पता नहीं तो ये बहुती जादा कन्फूजन टॉपिक अभी मार्केट में चल रहा है न्यूज सिलेबस, ओल्ड सिलेबस, कब होगा अप्लिकेबल, कब आएगा क्या आएगा, क्या नहीं आएगा तो इन सारी चीजों को डील करने के लिए आज मैंने एक वीडियो बना रहा हूँ मैं, जिसमें मैं आपको न्यूज और सिलेबस में आपके लिए क्या नया है और ये न्यूज सिलेबस अभी कहा तक पहुचा है अपनी टाइम लाइन में वो आपके साथ डिसकस करूँगा और इस वीडियो के बाद आपको किसी और चीज को देखने की कोई जरुवत नहीं पड़ेगी कोई क्लिक बेट आपको जो मांग रहा है वो देने की जरुवत नहीं पड़ेगी तो आप कृपा करके वीडियो को और चैनल को सबस्क्राइब कर लिजेगा ठीक है जूकि रेगुलर इंटर्मीडियेट की क्लासेज मैंने चैनल पर अल्रेडी चालू कर दी है कंटिन्यूसली इंटर्मीडियेट की क्लासेज मैं ले रहा हूँ और बहुत ही जल्दी हमारा अपना अप्लिकेशन भी लाँच होने वाला है जिसमें CA इंटर्मीडियेट आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ पाँच हजार रुपे में और उससे 10% डिसकाउंट 4,500 रुपीज में फुल CA इंटर्मीडियेट लॉका कोर्स तो चलिए आप वीडियो की शुरुबात करते हैं और मैं आपको कुछ और नहीं ICI का ICAI का ब्रोशर दिखाता हूं जो इस न्यू सिलेबस से रिलेटेड उन्होंने इशू किया था तो चलिए पहले उस पर चलते हैं देखिए ICAI जो बॉड़ी है वो हर हर कुछ पांच से साल के अंदर पांच साल अराउंड के अंदर अपना सिलेबस चेंज करता है जैसे पहली बार मतब इससे पहले भी सिलेबस में 2018 के एक्जाम्स के लिए अल्रेडी चेंज हुआ था जो अभी करेंटली CA Foundation है वो इसके पहले CPT हुआ करता था तो उसको चेंज किया गया है इस बार फिर से ये सिलेबस चेंज का ड्राफ्ट डाला गया है कि सिलेबस को चेंज किया जाएगा पहले मैं कुछ चीजें आपको क्लियर कर दूँ जिससे आपके दिमाग में कुछ confusion है देखिए ICAI एक बॉडी है जो इंडिया में फिनांस को कंट्रोल करता है ये बॉडी रिपोर्ट करता है Ministry of Corporate Affairs को जिनको बोला जाता है MCA ICAI ने ये जो ड्राफ्ट बनाया है न्यू सिलेबस का थेक है ये न्यू सिलेबस का ड्राफ्ट उसके बाद इसको ये लेके जाना होगा Parliament में voting के लिए मतलब Parliament as in both the houses of the Parliament लोकसभा एं राजसभा एक बार वो वहाँ से majority से पास हो जाएगा उसके बाद ये सिलेबस बच्चों के लिए applicable हो जाएगा तो पहला question ये है क्या May 2023 के लिए ये syllabus applicable है बिल्कुल नहीं कते नहीं आप old syllabus में ही exam देंगे तो आपको फालतू चीजों की tension लेने की कोई दरकार नहीं है क्या November 2023 के लिए ये syllabus applicable है May be, may be not अभी कोई surety नहीं है हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है मैं क्यों बोल रहा हूँ हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है अब देखिये Parliament में ये bill pass होने में कितना time लगेगा उस पे depend करता है अगर ये जल्दी हो गया तो हो सकता है November exams के लिए हो जाए लेकिन अगर ये नहीं हुआ ठेक है So then there is a point कि compulsory नहीं है कि November exams में होगा ये applicable अब मैं पहले ना कुछ set of questions आपके deal कर दूँगा आपको ये नया syllabus दिखाने से पहले जो बच्चों के दिमाग में आ सकते है क्योंकि मेरे को पता है कि ये questions आपके दिमाग में चल रहा है background में ठेक है तो इनको मैं पहले deal कर देता हूँ सर सबसे पहला question जो बच्चों के दिमाग में आ रहा है कि सर हम लोग जो foundation वाले हैं जो अभी foundation वाले हैं जिनोंने 31st December तक enrollment की है 31st December 2022 में जो enrollment की है तो हम अभी कौन से syllabus में exam देंगे बेटा अगर आप मे में exam देने वाले हो में 2023 में तो आप exam देने वाले हो old course में old course में सर let's suppose कि हमारा result दो cases हो सकते हैं हमारा result तेक है मतलब दोनों में से एक case तो होई सकता है सर हमारा result जो है हमारा result case number A हमारा result सर positive आता है हमारा result positive आता है सर तो हमारा अगला CA intermediate का exam या CA inter का exam कब होगा आपका CA inter का next exam होगा May 2024 में तो क्या सर तब हम लोग new course में रहेंगे या old course में आप रहेंगे new course में तो कोई tension लेने की दरकान नहीं है सर let's say सर कि हमारा result negative रहता है तो obviously आपको वापस से foundation देना होगा आप सुनिये यहां पर की बात जबी भी institute नया syllabus निकालता है वो आपको देता है एक transition period वो आपको कुछ terms देता है कि आप old syllabus में जो आपने पढ़ा है उसी में आप exam देके अपना exam निकाल लो तो वो आपको कुछ period देता है let's say वो आपको तीन term देदेगा ठेक है या दो term देदेगा ऐसा उन्होंने previously 2018 में 2018 में भी यह same pattern follow किया था ठेक है वो आपको चाहे आप CA में हो intermediate में हो foundation में हो या final में हो वो सब आपको थोड़े थोड़े देते हैं क्या terms जिसमें आप अपना exam निकाल सकते हो ठेक है अब माल लीजे आपका result negative हो गया तो आपके पास अब है दो option ठेक है आप जब November 2023 में बैठ हो ठेक है तो आप old course में ही exam दे सकते हो मेरे को जहां तक लगता है वो आपको 4 term देंगे मतलब November 23, May 224 November 24 और May 25 यहां तक वो आपको देंगे most probably मेरे को जो लगता है लेकिन 2 term से तो ज़्यादा ही मिलेगा so you will get 2 terms in excess मतलब November 23 और May 24 तो है गई आपके पास old में option एक आपके पास option और रहेगा कि sir अगर मेरा negative आया अगर मैं voluntary मतलब अपनी मर्जी से new course में जाना चाहता हूँ ठीक है मैं new course में foundation देना चाहता हूँ तो क्या मैं दे पाऊंगा in new course can I yes sir sir तो क्या इसके लिए मेरे को वापस से registration fees भरना पड़ेगा बिल्कुल नहीं sir इसके लिए क्या मेरे को वापस से पूरा hassle उठाना पड़ेगा registration का बिल्कुल नहीं आपको बस एक form fill करना पड़ेगा ठीक है जिसको transition form बोलते हैं और आप उस transition form को fill करते ही new course से old course मतलब old course से new course में जा पाएंगे बिना किसी problem के ठीक है यह आपका पहला option हो गया foundation students का है यहाँ पर जो doubts थे मैंने वो clear कर दिये अब अगली category of students वो लोगों की है ठीक है जिन लोगों ने December 2022 में foundation का exam दिया था foundation given ठीक है अब सुनिये अब इनके भी दो cases हो सकते हैं ठीक है एक इनका जो result है वो positive आ जा है देखो भई यह अगर आपका result positive आता है ठीक है तो आपका जो पहला attempt होगा ठीक है जो first attempt होगा वो आपका होगा November 2023 for CA intermediate ठीक है for CA intermediate November 2023 ठीक है अब ये सिर्फ आपका new ही में होगा आप old में इसको कर ही नहीं सकते जोकि आपका registration ही new में होगा वो registration ही close कर देंगे एक बार नया syllabus लाएंगे तो वो registration ही close कर देंगे for December 2022 cleared foundation students कि आपको नय syllabus में ही देना है आपके लिए old का option ही नहीं रहेगा कि नहीं सर मैं old में 2023 देना चाहूँगा बट, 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 बट एक बात याद रखिए बट, बट there is an if if parliament passes passes it passes the bill for November 23 अगर वो November 2023 के लिए इस bill को pass कर दें तो ठीक है, that is a if पर वो most probably हो जाएगा तो आप ये मान के चलिए अच्छा, let's say कि आपका result अगर negative आ गया ठीक है, negative आ गया ठीक है, तो सर आपको सबसे पहले जो result negative आया तो आपको May 23 में May 2023 में फिर से foundation देना पड़ेगा ठीक है, May 2023 में सर ये foundation क्या old syllabus में होगा क्या new syllabus में होगा सर सवाली पैदा नहीं होता, May 2023 में कोई new syllabus आई नहीं रहा सब old ही है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका exam old course में ही होगा सर मान लीजेए, सर हम लोग ने May 2023 में भी नहीं पास कर पाए, तो November 23 में, same options जो आपको पिछले page में दिये थे आप old में भी continue कर सकते हो और आप new में भी opt कर सकते हो, वो आपकी मर्जी पर होगा, ठीक है, old course ओके, तो आप I hope यह वाला भी logic clear हो गया होगा, अब तीसरी category of student वो आते हैं, कि सर हम अभी class 11 में हैं, let's say class 11 में हैं और newly entered class 12, newly entered class 12, तो सर हमारा जो सबसे पहला attempt है, तेक है, वो हमारा सबसे पहला attempt कौन सा होगा, हमारा सबसे पहला, आपका सबसे पहला attempt होगा, में वाला तो attempt आपका है नहीं, अगर आप पहले बार 12 में आ रहे हो, नवेंबर वाला भी आपका नहीं होगा, आपका हो जाएगा May 2024, तब तक तो new syllabus आई गया होगा, तब तक तो new course आई गया होगा, तो ऐसे बच्चों को मैं क्या recommend करूँगा पता है अभी, Do not do any registration, अब कुछ बच्चे बोलेंगे, सर हमने तो already करा ली, हमने तो already करा रखी है, तब क्या करें, अगर आपने already registration करा ली है, already done, तो आप tension मत लीजेगा, institute एक transition का form लेके आएगी, जिसमें से आप new में, old में जा सकते हैं, ये सब data based on 2018 का syllabus change का जो pattern था, उसको देखते हुए मैं बता रहा हूँ, transition form लेके आएगी, जिससे आप एकदम जैसे sim card में carrier को port नहीं किया जाता है, उतनी ही अराम से आप अपना port कर पाएंगे, from old registration to new registration, old registration to new registration, अब एक last category of students को deal करता हूँ मैं, तेक है, सर मैंने अभी intermediate का exam दिया था, ठेक है, दिसंबर वाले attempt में, 2022 में, मैंने intermediate का exam दिया है, ठेक है, या सर, अब intermediate का exam दिया है, अब दो ही चीज़े हो सकती है, या तो result positive आएगा, ठेक है, या तो result negative आएगा, सर मान लीजे अगर हमारा result positive आगया, ठेक है, positive आगया, तो वैसे case में, आप CA final के लिए registration कराएंगे, और वो आपकी new course में ही होगी, वो old में हो ही नहीं पाएगी, institute वो option ही नहीं देगा तुमको old में जाने की, सो वो new में ही होगी, ठेक है, अगर आप negative होता है आपका result किसी कारण वर्ष, ठेक है, तो आपका अगला attempt आएगा May 2023, ये होगा आपका old में, ठेक है, ये आपका होगा वया old course में, 223, ठेक है, ये होगा आपका old में, ठेक है, और उसके बाद अगर आप November में new course आभी जाता है, even if it is introduced, ठेक है, introduction, new, ठेक है, आपके पास तभी भी, आपके पास तभी भी option रहेगा to continue with old, option to continue with old, अब कब तक continue, ये नहीं किया, आज even past नहीं किया, तो old में ही चलते रहेंगे, ऐसा नहीं, उसमें एक time limit होगी, ठेक है, कुछ terms देगी institute, ठेक है, उतने term में अगर आपने निकाल लिया तो ठीक है, इसे 3 term, 4 term में November का मिला के, तो ठीक है, वरना आप अगर उसके बाद भी न निकल पाए, and you want to continue with the CA course, तो आपको नहीं में ही exam देना पड़ेगा, ठेक है, तो ये 4 cases में, I hope मैंने सब के doubts को deal कर दिया, ठेक है, चूंकि बहुत सारी confusion चल रही थी market में, मैंने आपको दो चीज़ें यहाँ पर बता दी, एक कौन सी category में आप fall करते हो, 1, 2, 3 और 4 के है, ठेक है, उसी के साथ साथ, मैंने आपको ये भी बता दिया, कि बिल अभी तक कहां पहुचा है, और क्या scene चल रहा है, मतब अभी क्या scene है, what is the current situation, ठेक है, तो CA new syllabus की current situation अभी क्या है, वो मैंने आपको बता दी, ठेक है, अब इसके अलावा, अगर आपका कोई भी specific doubt है, तो आप मेरे को, इसी के नीचे, ठेक है, मैं आपको मेरी telegram ID मिल जाएगी, मेरे whatsapp community का address मिल जाएगा, ठेक है, ये मेरा phone number है, ठेक है, जिस पे आप मेरे को whatsapp कर सकते हैं, call से जादा आप whatsapp prefer करियेगा, 62 912 06067 तो ये हमारा help line number है, इस पे आप whatsapp करेंगे, तो आपको एकदम urgent reply मिलेगा, this is our help line number, 62 912 06067 ठेक है, तो इस पे आपको मिल जाएगा और आप इस वीडियो के नीचे description पर भी लिख सकते हैं, channel को like करियेगा, video को like करियेगा, channel को subscribe करियेगा, अपने दोस्तों के साथ भी share करियेगा, याद रखे, CA intermediate की classes यहाँ चल रही हैं, और बहुत ही जल्दी हमारा अपना app भी launch होन होने वाला, जिसमें हम लोग मात्र 4500 में, CA intermediate का course पढ़ाएंगे, live अभी YouTube पे पढ़ा रहे हैं, everyday 11am, free eat them absolutely to give you a feel of the early bird batch, so thank you so much, it is, bye bye from my side, आपको और कोई details चाहिए हो कि new syllabus किस के लिए लगेगा, नहीं लगेगा, तो आप जरूर मेरे को बताइएगा, thank you so much guys.